Very very good morning, very very good afternoon and very very good evening everybody. मैं पंकज पांडे MeeNCAT PC से आप सभी स्टूडेंट्स के लिए सी प्रोग्रामिंग से Bitwise ऑपरेटर का सेकंड वीडियो लेकर के आ गया हूँ। हमने अपने फर्स्ट वीडियो में, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन है, यदि आपने हमारे फर्स्ट वीडियो को देखा है तो इस वीडियो को भी आगे देखें, यदि नहीं देखा है तो पहले फर्स्ट वीडियो को देखें और फिर इस वीडियो को देखें। मैं आप सभी से प्रॉमिस करता हूं कि सी प्रोग्रामिंग के Bitwise ऑपरेटर से पूरी लाइफ आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। ठीक है, तो देखते हैं, हमने अपने फर्स्ट वीडियो में बिटवाइज एंड का डिफिनीशन और एग्जाम्पल देखा था और Bitwise OR का हमने सिर्फ डिफिनीशन देखा था, जिसका एग्जाम्पल हम सेकंड वीडियो इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। ध्यान से देखना, हम अपने प्रोग्राम को देखते हैं क्या लिखा है, write a program that implement bitwise OR operator. इसमें हम देखेंगे Bitwise OR काम कैसे करता है। ठीक है, Bitwise OR काम कैसे करता है और बिटवाइज के डिफिनीशन पहले आप इस एग्जाम्पल को देखने से पहले देख लीजिएगा, जिसमें सारा कुछ दिया गया है। देखते हैं हम Bitwise OR काम कैसे करता है। ध्यान से देखना, हमने सबसे पहले हेडर फाइल लिखा, hash include studio dot H, hash include conio dot H, और उसके बाद हमने क्या किया, मेन फंक्शन को लिखा है वॉइड मेन। मेन हमारा वाइड टाइप का है, वाइड टाइप का होने की वजह से गेट सी एच हम लिखते हैं। देखो ध्यान से, वाइड है तो गेट सी एच लिखेंगे। चलो ठीक है, नीचे आते हैं। नीचे हमने दो variable A and B declare किया है जो हमारा इंटीजर टाइप का है। ध्यान से देखना, जब हमारा कंपाइलर इस स्टेप में पहुंचता है तो वेरिएबल का डिक्लेरेशन जो है उसके लिए रैम में हमारा कंपाइलर स्पेस बनाता है। देखो रैम है, रैम में हमारा ए और बी के लिए स्पेस बना दिया। ठीक है, ए और बी के लिए स्पेस बनाया। ए का जो फाइव है इस मेमोरी में चला गया और बी का जो नाइन है बी के मेमोरी में चला गया है। यदि थर्टी टू बिट का सिस्टम है तो ये टू बाइट स्पेस लेगा और ये भी टू बाइट स्पेस लेगा। ठीक है, टू टू बाइट स्पेस लेंगे। यदि हमारा सिक्सटी फोर बिट का सिस्टम है तो फोर फोर बाइट स्पेस लेते हैं। ध्यान से देखना, इंटीजर डेटा टाइप के वेरिएबल हमारे। ठीक है, यहाँ पर आते हैं, हमारे ए में क्या है, ध्यान से देखना, ए में हमारे है फाइव, बी में हमारे है नाइन। हमने क्या किया है, नीचे देखो, नीचे हमने नीचे प्रिंटफ लगाया है। प्रिंटफ में हमने क्या किया है कि ए एंड बी के बीच में हमने Bitwise OR का यूज कर दिया है। देख लीजिए Bitwise OR हमारा ये है। ठीक है, Bitwise OR का हमने यूज किया है। तो देखते हैं हमारा बिटवाइज काम कैसे करेगा। सबसे पहले जो ये प्रोसेस हुआ है बिटवाइज ए और बिटवाइज बी, ध्यान से देखना। सबसे पहले तो हमारा कंपाइलर इस जो ए का वेरिएबल है फाइव, सबसे पहले इस फाइव को बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करेगा। फोर बिट का बाइनरी नंबर हमारा है ये।
फोर बिट के बाइनरी नंबर में ए का कन्वर्जन होगा। फाइव का बाइनरी नंबर होता है, ध्यान से देखना, वन जीरो वन जीरो, ठीक है। उसके बाद सेकंड बी में हमारे क्या है, बी में हमारे बी है, देखो ध्यान से, बी का अब बाइनरी में कन्वर्जन होगा। नाइन का बाइनरी नंबर होता है वन डबल जीरो वन, ठीक है। सभी लोग को बाइनरी नंबर कैसे निकालना है, हमारे फर्स्ट वीडियो में हमने बेहतर टेक्निक बताया है। उस टेक्निक से किसी भी नंबर को, किसी भी डेसिमल नंबर को बाइनरी में आप दो सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को ध्यान से देख लेना। हमारा फाइव का binary number zero one zero one, nine का वन डबल जीरो वन, ठीक है। अब इसमें हमने Bitwise XOR का यूज किया है, ध्यान से देखना, ये Bitwise XOR हमारा यूज है यहाँ पर, यह देखो, ठीक है। Bitwise XOR हमारा क्या कहता है, इसके डिफिनीशन में मैंने लिखा हुआ है, Bitwise XOR कहता है कि यदि कम से कम मिनिमम वन सिंगल वन मिल जाए, देखो ध्यान से, अगर दोनों बिट में A and B, A and B दोनों में केवल एक बिट मिल जाता है, ध्यान से देखना, केवल एक बिट मिल जाए कहीं पर वन, अगर एक बिट वन हो जाता है तो इसका मतलब होता है कि वो वैल्यू वन होगी। ध्यान से देखना Bitwise are. तो हम इसमें देखते हैं कि इसमें जो पहला बिट हमारा है, क्या एक बिट इसमें है? यस, मिनिमम वन तो है, दोनों वन है, इसीलिए इस जगह पर देखो वन हो गया, ठीक है। कम से कम एक वन होना चाहिए दोनों में से, तो कम से कम एक वन यानी दोनों है तो वन हो जाएगा। इसमें देखो सेकंड वाले में दोनों जीरो है, देखो दोनों जीरो था, इस बात को देखना है, दोनों जीरो था तो क्या हुआ, दोनों जीरो था तो ये देखो ध्यान से जीरो हो गया है, कम से कम एक वन होना चाहिए। थर्ड वाले में देखो एक वन है, यस वन जीरो है तो वन हो गया। लास्ट वाले में क्या है, जीरो वन है, एक वन है तो वन हो गया। यानी कि हमारा जो रिजल्ट आया इसमें ए एंड बी पर हमने जब Bitwise are को अप्लाई किया तो कम से कम एक वन होना चाहिए, दो हो तब भी चलेगा। तो इसका हमारा जो रिजल्ट आया है सी में, ध्यान से देखना, हमारा सी क्या एक ही वेरिएबल में डायरेक्ट कर दिया हूँ, हमारा आया है वन वन जीरो वन और ये वैल्यू होती है थर्टीन हमारी, ध्यान से देखना, ये थर्टीन डेसिमल नंबर होता है, थर्टीन का तेरह का डेस बाइनरी हमारा होता है डबल वन जीरो वन। अब जो थर्टीन ये हमारा है, थर्टीन हमारा, ध्यान से देखना, थर्टीन हमारा कहाँ जाएगा, ये थर्टीन हमारा प्रिंटफ के इस पार्ट में आएगा और ये जो है यहाँ पर जा कर के परसेंट डी की जगह पर आउटपुट करेगा ए और बी इक्वल टू, ध्यान से देखना थर्टीन, ध्यान से देखना थर्टीन, ये हमारा आउटपुट दे देगा। आप सभी इस प्रोग्राम को अपने सिस्टम पर अभी रन कराएं, ठीक है। ये हमारा आउटपुट होगा इस प्रोग्राम का। आउटपुट कैसे आया है, रैम कैसे एज्यूम किया गया है, सारा कुछ हमने इस वीडियो में बताया है, ठीक है। I think दूसरा एग्जाम्पल आप सभी को बनाना चाहिए, दूसरा एग्जाम्पल भी आप सभी बनाएं और हम चलते हैं आगे अपने Bitwise XOR ऑपरेटर की तरफ। ध्यान से देखना, Bitwise XOR ऑपरेटर हमारा क्या है, ये बात को हमें देखना है।
देखो ध्यान से लिखा है XOR ऑपरेटर क्या होता है, डिनोट कैसे किया जाता है, इस बात को हम देखेंगे। देखो डिनोटेड हमारा डेफिनेशन क्या है, ये देखो पहला point, the bitwise XOR operator is denoted by this symbol. देखो सिंबल हमारा ये वाले सिंबल से डिनोट होता है XOR हमारा Bitwise XOR. ध्यान से देखना। सेकंड पॉइंट हमारा क्या है, ये ऑपरेटर को एक्सेस करने के लिए यानी Bitwise ऑपरेटर को एक्सेस करने के लिए कम से कम दो ऑपरेंड्स होने चाहिए। देखो हमारा सेकंड पॉइंट करा है, this operator takes two number of operands. इसमें भी दो ऑपरेंड्स होने चाहिए मिनिमम, यानी कि ऑपरेंड्स मतलब होता है वेरिएबल कोई हो या कोई वैल्यू हो। तो हमने क्या किया, मिनिमम दो ऑपरेंड्स, जैसे हमारा bitwise and and bitwise or लेता था उसी के तरीके से Bitwise XOR में हमें कम से कम दो ऑपरेंड्स ले लेने हैं। दो ऑपरेंड्स का मतलब जैसे ए हुआ और ये हुआ और बी हुआ, ये दो ए एंड बी हैं, ये हमारे ऑपरेंड्स होते हैं। तो ये हमारे कम से कम दो होने चाहिए, दो के बीच में ही Bitwise XOR ऑपरेटर अप्लाई किया जाएगा। हमारा थर्ड पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। थर्ड पॉइंट को देखो, थर्ड पॉइंट हमारा क्या कह रहा है, the result of bitwise XOR is one if the two bits are different. ध्यान से देखना, इसमें क्या कह रहा है, ये Bitwise और से कैसा अलग है, कितना अलग है, क्या अलग है Bitwise XOR. Bitwise और कहता है कि मिनिमम वन बिट वन होना चाहिए, यदि दोनों वन हो जाएं तब भी वन होगा। इसमें कह रहा है कि दोनों डिफरेंट हो, कम मतलब कि एक जीरो और एक वन हो तभी वन होगा, दोनों जीरो हो जाएंगे तब भी जीरो, दोनों वन हो जाएगा तब भी वन। इस चीज़ को हमें देखना है, ध्यान से देखना। Bitwise XOR हमारा कहता है the result of bitwise XOR is one if the two bits are different, यदि दोनों बिट डिफरेंट होंगे तभी वन होगा। आगे चल के हम देखते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को सभी लोग अपने दिमाग में रख लेना, इस पॉइंट को बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नीचे आते हैं, हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है Bitwise XOR के डेफिनेशन में, this operator also work on the binary number. ये भी हमारा जो डेसिमल नंबर हम देंगे उसको पहले बाइनरी में कन्वर्ट करेगा, बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद ध्यान से देखना फिर ये हमारा अप्लाई होगा, ठीक है। इस चीज़ को हम देखते हैं, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट हमारा सारे के सारे पॉइंट यानी कि हमारे बहुत ही मेमोरेबल पॉइंट हैं, इनको हमेशा दिमाग में याद करके रखना है चारों पॉइंट को। इन चारों पॉइंट्स को ध्यान में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा थर्ड पॉइंट है। इस चीज़ को हम चल के अपने एग्जाम्पल में XOR के देख रहे हैं। चलो देखते हैं XOR का एग्जाम्पल हम आगे बढ़ करके देखो। XOR क्या कह रहा है, ध्यान से देखना है। XOR हमारा कह रहा है कि write a program that implement bitwise XOR operator, same bitwise and and bitwise or के तरीके इसका भी प्रोग्राम होगा। ध्यान से देखना, हेडर फाइल, वाइड मेन, दो वेरिएबल, प्रिंटफ, प्रिंटफ में जहाँ Bitwise और था वहाँ पर हमने Bitwise XOR लगा दिया है, ध्यान से देखना।
रिजल्ट हमारा देखो डिफरेंट आ रहा है। Same variable A and B में हमने लिया है Bitwise और में भी, और same variable A and B में हमने same value A and B में हमने लिया है Bitwise XOR में, लेकिन हमारे रिजल्ट को देखो, रिजल्ट हमारा Bitwise और से Bitwise XOR डिफरेंट आ रहा है। कैसे आ रहा है ध्यान से देखते हैं, ठीक है। ए एंड बी जो वेरिएबल था, ए के लिए रैम में मेमोरी क्रिएट हुआ, ध्यान से देखना, ए के लिए रैम में मेमोरी, बी के लिए रैम में मेमोरी। ए की जो वैल्यू वन है ए में चली गई और बी की जो वैल्यू नाइन है वो बी में चली गई। ए की फाइव वैल्यू ए में गई, बी की नाइन वैल्यू बी में गई। ध्यान से देखना इस चीज़ को। उसके बाद हमारा कंपाइलर नीचे प्रिंटफ वाले पर आया। प्रिंटफ में bitwise X R equal to percent D, हमारा देखो Bitwise XOR ऑपरेटर दो ऑपरेंड्स ए एंड बी के साथ अप्लाई किए गए हैं, ध्यान से देखना। अब इसका एक्सेसिंग कैसे हमारा कंपाइलर करेगा हम देखने जा रहे हैं, ध्यान से आप सभी लोग इसको देखना, ठीक है। चलते हैं देखते हैं। हमारा जब ये अप्लाई होगा ए XOR बी, तो हमारा जानते हो क्या होगा, ध्यान से देखना। ए की वैल्यू कितनी है फाइव, बी की वैल्यू कितनी है, देखो बी की वैल्यू है नाइन, ध्यान से देखना। ए का बाइनरी नंबर हमें पता है फाइव का बाइनरी नंबर हमने पहले भी निकाला है और नाइन का बाइनरी नंबर हमने पहले भी निकाला है। पहले का Bitwise और में हमने निकाला है फाइव का binary number zero one zero one, nine का बाइनरी नंबर होता है वन डबल जीरो वन, ठीक है। इस चीज़ को हम देखने जा रहे हैं। अब Bitwise XOR हमारा अप्लाई होता है इन दोनों बिट पर, इस वाले पर, इस वाले पर, दोनों फाइव एंड नाइन पर Bitwise XOR हम अप्लाई कर रहे हैं। देखो कैसे होता है। Bitwise XOR क्या कहता है कि both is different, both bit is different, दोनों के दोनों बिट डिफरेंट होने चाहिए। ध्यान से देखना, हमारा बोथ बिट डिफरेंट कहाँ है, क्या ये दोनों डिफरेंट हैं, अलग अलग हैं, वन वन नहीं, अलग नहीं है, बिल्कुल सेम है। तो बिट जब तक दोनों डिफरेंट अलग अलग नहीं होंगे तब तक हमारा Bitwise XOR में वन नहीं होता है। दोनों सेम थे तो हमारा जीरो हो गया, ध्यान से देखना, तो हमारा क्या हुआ, जीरो हुआ। क्या ये दोनों डिफरेंट हैं, जीरो जीरो नहीं, बिल्कुल डिफरेंट नहीं, सेम है, जीरो जीरो है यानी सेम है, तो बिल्कुल वन नहीं होगा। यहाँ पर भी हमारा जीरो हो गया, ध्यान से देखना, यहाँ पर हमारा क्या हो गया, जीरो हो गया। अब ये देखो थर्ड हम जाते हैं राइट से थर्ड बिट पर, थर्ड बिट हमारा क्या है, डिफरेंट है कि नहीं है, वन जीरो डिफरेंट होता है कि नहीं, यस वन जीरो हमारा डिफरेंट होता है। Bitwise XOR हमारा कहता है कि वन तभी होगा जब दोनों बिट ऊपर और नीचे दोनों वाले डिफरेंट हों। देखो वन जीरो था, वन हो गया। उसके राइट से हम फोर्थ बिट पर आते हैं, क्या ये डिफरेंट है, जीरो वन डिफरेंट होता है, ध्यान से देखना, जीरो वन हमारा क्या डिफरेंट होता है, zero one, zero one, yes zero one different है, डिफरेंट है तो इसका मतलब Bitwise XOR कहता है वन होगा, ये भी वन हो गया। अब हमारा ए एंड बी पर जब Bitwise XOR हमने अप्लाई किया था, ए की वैल्यू फाइव थी, बी की वैल्यू नाइन थी, तो हमारा क्या आया रिजल्ट? रिजल्ट आया डबल वन डबल जीरो। ठीक है, ध्यान से देखना, double one double zero, double one double zero binary number हमारा किसका होता है? ट्वेल्व का होता है। अब हमारा रिजल्ट क्या हुआ, देखो ध्यान से, रिजल्ट हमारा क्या हुआ, ट्वेल्व हुआ। इस बात को हमें देखना है। ये देखो ट्वेल्व, ट्वेल्व हमारा कहाँ गया, देखो ट्वेल्व हमारा यहाँ आया। ए Bitwise XOR अप्लाई होने पर इस वाले पार्ट पर हमारे ट्वेल्व आ गया। उसके बाद जब प्रिंटफ ने काम किया तो ट्वेल्व हमारा परसेंट डी के प्लेस पर चला गया। परसेंट डी के प्लेस पर पहुंचते ही हमारा आउटपुट क्या आया, A XOR B equal to twelve. देखो A XOR B equal to twelve, A A XOR XOR B B, देखो बी बी और हमारा इक्वल इक्वल डी की वैल्यू में इसकी वैल्यू ध्यान से देखना, इसकी वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व है, ट्वेल्व आ गया। इस प्रोग्राम को यदि रन कराओगे तुम सभी लोग तो इसका रिजल्ट सेम यही आने वाला है। सभी अपने सिस्टम पर जाओ, अपने टर्बो पर, अपने ऑनलाइन जीडीबी कंपाइलर पर या कोडिंग सी पर, किसी पर जा कर के इसे आप सभी लोग रन कराओ। ध्यान से देखना, इसे आप सभी के सभी लोग रन कराओ और रन कराने के बाद देखो कि इसका रिजल्ट क्या यही आ रहा है, और इसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट यही आएगा। आप सबको समझ में आ गया होगा कि Bitwise XOR काम कैसे करता है और Bitwise ऑर काम कैसे करता है, Bitwise XOR और Bitwise ऑर में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है। ध्यान से देखना, आगे हम बढ़ते हैं। आगे हमारा Left Shift ऑपरेटर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है। इसका डेफिनेशन तो हम इस वीडियो में दे दे रहे हैं, लेकिन इसका जो एग्जाम्पल होगा हम अपने नेक्स्ट थर्ड वीडियो में देंगे, और आप सभी लोग इस वीडियो को अभी ध्यान से देखना, ठीक है। Bitwise Left Shift ऑपरेटर क्या कहता है, इस बात को ध्यान से हम देखते हैं। Bitwise Left Shift ऑपरेटर हमारा डिनोट होता है डबल लेस देन से, डबल लेस देन से, ठीक है। इसका पहला पॉइंट क्या होता है, the bitwise left shift operator is denoted by double less than symbol. Double less than से हमारा Bitwise Left Shift डिनोट किया जाता है, ठीक है। ध्यान से देखना, इसमें टू पॉइंट क्या है, this operator takes two operands. इसमें भी दो ऑपरेंट्स काम करते हैं, दो ऑपरेंट्स काम करते हैं, लेकिन दोनों डिफरेंट कैसे, क्या डिफरेंस है प्रीवियस थ्री ऑपरेटर Bitwise के और Left Shift में, दोनों ऑपरेंट्स के बीच में, ठीक है। ये हमारा तीसरा पॉइंट हुआ। फर्स्ट ऑपरेंट्स, फर्स्ट जो ये फर्स्ट है यहाँ पर ऑपरेंट्स होगा, O P R E N D S. First operands tell us it want shift. जो पहला ऑपरेंट होगा ए की वैल्यू, पहला ऑपरेंट जो होगा वो हमारा बताएगा कि इसे शिफ्ट करना है, ए को शिफ्ट करना है। और जो दूसरा ऑपरेटर होता है second operand decide the number of place to shift, यानी कि जो सेकंड ऑपरेटर होता है ये बताता है ए को कितना बिट शिफ्ट करना है। यदि ए की वैल्यू फाइव है और बी की वैल्यू टू है तो इसका मतलब है ए को दो बिट शिफ्ट करना है। ध्यान से देखना, ए को यानी फाइव को टू बिट शिफ्ट करना है। यदि ए की वैल्यू टेन है और बी की वैल्यू वन है, ए की वैल्यू टेन बी की वैल्यू वन, तो इसका मतलब है टेन को वन बिट शिफ्ट करना है। ध्यान से देखना, टेन को वन बिट शिफ्ट करना है। इसी कॉन्सेप्ट पर हम काम करने वाले हैं और इसी कॉन्सेप्ट पर हमारा Left Shift ऑपरेटर फिनिश होगा। तो देखते हैं कि हमारा ये एग्जाम्पल आगे चल करके हमारे नेक्स्ट वीडियो में कैसे काम करेगा bitwise Left Shift operator, इसको हम देखेंगे और इसका हम शॉर्टकट मेथड भी निकालेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमारा क्या होगा, इस जगह पर हमारा ऑपरेंड्स होता है, O P R E N D S operands. ठीक है, इस चीज़ को देखेंगे हम सभी। ठीक है, इतना देखने के बाद अब हम नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहेंगे। हमारे जो थर्ड नंबर यानी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम Left Shift ऑपरेटर का एग्जाम्पल बताएंगे, काम कैसे करता है, और राइट शिफ्ट ऑपरेटर का डेफिनेशन बताएंगे। राइट शिफ्ट ऑपरेटर का एग्जाम्पल भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं, ये सभी हम इस वीडियो में देखेंगे। चलो ठीक है, इस वीडियो में हम यहाँ तक ही एक्सप्लेन कर रहे हैं। सभी दोस्तों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि मेरे इस चैनल पर आपको पढ़ने की सारी चीज़ें मिलेंगी Programming Language से, आपको कोडिंग की चीज़ें मिलेंगी, आपको टेक्निकल एमसीक्यू भी मिलेगा, आपको सभी मल्टीनेशनल कंपनीज के प्लेसमेंट ड्राइव का वीडियो भी आपको मिलता रहेगा। आपको यहाँ पर पढ़ाई से लेकर के प्लेसमेंट तक का सारा काम मिलने जा रहा है, इसलिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और मेरे सभी वीडियो को आप देखें और सभी वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। सभी बच्चों को have a nice future and have a nice day.